आज मैं आप लोगों को Gravity Limit Switch का इंटरलॉक प्रोटेक्टिव पैनल के साथ क्यों दिया हुआ रहता है, किस लिए दिया जाता है, इसका कारण क्या है, पॉइंट टू पॉइंट जिस तरह से मैं आप लोगों को समझाऊंगा, जब आप किसी कंपनी में इलेक्ट्रिकल का इंटरव्यू देने जाइएगा, परफेक्ट तरीका से पॉइंट टू पॉइंट आप समझा सकते हैं। बहुत सा crane में जो है मेन हॉस्ट पैनल के साथ Gravity Limit Switch और rotary limit switch का कनेक्शन सीरीज में दिया हुआ रहता है, वो सही है या गलत है, इस वीडियो को देखने के बाद वो भी डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। जब आप इलेक्ट्रिक ओवरहेड ट्रेवलिंग crane में काम कीजिएगा तो देखिएगा जो Gravity Limit Switch है इसका जो इंटरलॉक है इसको आपको अच्छा से समझ जाना है कि किस तरह से इंटरलॉक दिया जाता है। डीएसएल से सप्लाई एमसीबी में आता है, एमसीबी से आउट करके कंट्रोल ट्रांसफार्मर का प्राइमरी साइड में आता है, प्राइमरी साइड में आने के बाद इसका सेकेंडरी साइड से आउट होता है। जो सेकेंडरी साइड में एमसीबी लगा हुआ है इसमें जो आपका फेज सप्लाई है, जो आपका कोई कोई crane में 220 वोल्ट होता है, किसी में 110 वोल्ट होता है। तो ये जो आपका फेज सप्लाई है ये आपका सीधा किस में आता है ना, ऑफ वाला जो पुश बटन है, ऑफ वाला पुश बटन में। तो ऑफ वाला पुश बटन आपका क्या रहता है, एनसी रहता है। जब तक एनसी बना हुआ रहता है तो ये फेज सप्लाई कहाँ पे आता है, Gravity Limit Switch में आता है। इसको हम लोग काउंटर वेट limit switch भी बोलते हैं। जब आप limit switch को खोल के देखिएगा तो इसके अंदर देखिएगा कि आपका किसी किसी Gravity Limit Switch में दो गो किट लगा हुआ रहता है, किसी में आपका एक सिंगल किट लगा हुआ रहता है। तो ये किट किस टाइप का होता है ना, इस टाइप का होता है, मास्टर कंट्रोलर का किट जैसा ही होता है। तो ये जो किट है जब तक आपका एनसी बना हुआ रहेगा तभी तक जो है फेज सप्लाई आपका आगे आएगा। तो इस जगह में दोस्तों दो गो Gravity Limit Switch लगा हुआ रहता है, एक रहता है आपका मेन होस्ट का, एक रहता है आपका एक्जुलरी होस्ट का। और इसके बाद जो है फेज सप्लाई हमारा किस में आ जाता है ना, मास्टर कंट्रोलर में आ जाता है। मास्टर कंट्रोलर में इन होता है C T, L T, auxiliary hoist और मेन होस्ट। सीधा जब आपका मास्टर कंट्रोलर जीरो पोजीशन में रहता है, ऐसे मास्टर कंट्रोलर का दोनों तरफ गियर रहता है, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर करके, तो ये हो गया हमारा जीरो पोजीशन। जब आपका जीरो पोजीशन रहता है उस टाइम ये जो मास्टर कंट्रोलर के अंदर में एक किट है, ये एनसी बना हुआ रहता है। तो अभी जो है ये C T L T auxiliary host main host जो आपका चार गो मास्टर कंट्रोलर है ये जीरो पोजीशन में है और इसके अंदर में जो किट है ये आपका बिल्कुल भी एनसी बना हुआ है। तो ये किस तरह से कन्फर्म पता चल रहा है, देखिए ये जो बीच वाला निशान है इसी को देख के आपको कन्फर्म पता चल रहा है कि जो मास्टर कंट्रोलर का हैंडल है, ये जो हैंडल है ये जीरो कंडीशन में आएगा, जीरो पोजीशन में आएगा, तभी जो है ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर हमारा ऑन हो सकता है, नहीं तो किसी भी हाल में आपका लाइन कॉन्ट्रैक्टर ऑन नहीं होगा। वो भी इसी को देख के पता चलता है कि इसका ऊपर तरफ खाली है, नीचे तरफ भी खाली है। मतलब ये जो आपका मास्टर कंट्रोलर है अगर कोई कारण से एक नंबर या दो नंबर में लगा हुआ रहेगा तो ये जो किट है ये आपका एनओ बन जाएगा। एनओ बना हुआ रहेगा तो किसी भी हाल में आपका ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर जो है ये ऑन नहीं होगा। तो एकदम परफेक्ट आप समझिए सर्किट को। फेज सप्लाई आया, ऑफ वाला जो पुश बटन है इसका एनसी में इन हुआ, यहाँ से फिर आउट हुआ। आउट होने के बाद जो आपका मेन होस्ट में Gravity Limit Switch लगा हुआ है इसमें इन हुआ, फिर यहाँ से आउट हुआ। आउट होने के बाद जो आपका एक्जुलरी होस्ट के लिए Gravity Limit Switch लगा है इसमें इन हुआ, फिर यहाँ से आउट हुआ। आउट होने के बाद जो C T L T auxiliary host main host इसमें मास्टर कंट्रोल के अंदर अभी जो किट है ये एनसी बना हुआ है, तभी फेज सप्लाई कहाँ तक आ रहा है, जो आपका लाइन कॉन्ट्रैक्टर ऑन करने के लिए एक आपका ऑन वाला पुश बटन रहता है, पुश बटन के पीछे में आपका एनओ एलिमेंट लगा हुआ रहता है। तो जब हम ये पुश बटन को दबाएंगे यहाँ पे एनसी बनेगा, फेज सप्लाई हमारा सीधा किस में आ जाएगा ना, जो लाइन कॉन्ट्रैक्टर है इसका ए वन का टर्मिनल में। अभी ये जो पुश बटन है जब तक हम दबा के रखेंगे तब तक आपका ये जो लाइन कॉन्ट्रैक्टर है ये आपका ऑन रहेगा। जैसे ही हम छोड़ देंगे तुरंत आपका लाइन कॉन्ट्रैक्टर बंद हो जाएगा। इसी के लिए आपका एक होल्डिंग सप्लाई देना बहुत ज़रूरी है। तो होल्डिंग सप्लाई ज़्यादातर हम लोग कहाँ से लेते हैं ना, इनपुट से लेते हैं। तो जो आपका Gravity Limit Switch है मेन होस्ट और एक्जुलरी होस्ट, इसका आउटपुट से जो केबल आ रहा है इस जगह में आपको क्या देखने के लिए मिलेगा ना, एक कनेक्टर लगा हुआ रहता है। कनेक्टर के पास में एक वायर टैप किए और ये जो वायर है, ये जो आपका लाइन कॉन्ट्रैक्टर है, ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर का एनओ है और ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर का ही एनओ है। किस तरह से समझेंगे ना, ये नंबर के साथ ये नंबर मिलाएंगे। वन सी वन लिखा हुआ है तो इस पर भी वन सी वन लिखा हुआ है, तो ऑटोमेटिक हमको कन्फर्म हो गया कि ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर का ही एनओ है। एनओ का इनपुट में देना है और यहाँ से आउटपुट करके सीधा आपका आ जाएगा ए वन का टर्मिनल में। अभी क्या होगा, जब हम ये पुश बटन को दबाएंगे एनसी बनेगा, फेज सप्लाई आपका ए वन का टर्मिनल में आएगा और ये कॉन्टैक्टर आपका ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद ये जो एनओ पॉइंट है ये आपका एनसी बन जाएगा और फेज सप्लाई हमारा कंटिन्यू जो है लाइन कॉन्टैक्टर का ए वन का टर्मिनल में आता रहेगा। किसी भी हाल में आपका क्या होगा, ये जो लाइन कॉन्टैक्टर है ये बंद नहीं होगा। और ये जो मास्टर कंट्रोलर है यहाँ से अगर होल्डिंग सप्लाई मिल गया, मास्टर कंट्रोलर को एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर कुछ भी करते रहे, लाइन कॉन्टैक्टर जो है वो हमारा किसी भी हाल में बंद नहीं होगा। जितना सारा स्टैंडर्ड कंपनी का crane है, कुछ कुछ crane में ये जो आपका Gravity Limit Switch है ये मेन होस्ट का हॉस्ट साइड मतलब हाबिस साइड, प्रैक्टिकल चीज़ बता रहा हूँ इसको, इंडस्ट्रियल के अंदर में crane जो चलता है इसको हाबिस बोला जाता है। हाबिस साइड में ही सीरीज में देखने के लिए मिलेगा। इसके ऊपर भी हमने वीडियो बनाकर ऑलरेडी अपलोड किए हैं और बारीकी से एक एक पॉइंट आप लोगों को समझाए हैं। आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इसमें आप लोगों को ये कन्फर्म हो जाएगा कि आखिर जो आपका Gravity Limit Switch है, जिसको हम लोग काउंटर वेट limit switch बोलते हैं, इसका इंटरलॉक सच में ही प्रोडक्टिव पैनल के साथ होना चाहिए। और अगर दूसरा मेन होस्ट का पैनल के साथ दिया हुआ है या एक्जुलरी होस्ट का पैनल के साथ दिया हुआ है तो ये गलत दिया हुआ है। देखिए जो आपका crane ऑपरेटर रहता है वो क्या करता है, ये जो प्रोडक्टिव पैनल में मेन कॉन्टैक्टर दिया हुआ है जिसको हम लोग लाइन कॉन्टैक्टर बोलते हैं, तो ये कॉन्टैक्टर को कितना बार दिन भर में ऑन करता है, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार या दस बार। लेकिन जो आपका main hoist, auxiliary hoist, LT और सिटी में जितना सारा कॉन्टैक्टर लगा हुआ है वो देखिएगा हमेशा कंटिन्यू। अगर आप एसएमएस में ड्यूटी कर रहे हैं तो मास्टर कंट्रोल का जो गियर है वो खुचुर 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 ऐसा करता ही रहता है। मतलब जो आपका कॉन्ट्रैक्टर लगा हुआ है रिवर्स और फॉरवर्ड साइड में वो कंटिन्यू काम करता है। अगर आप आधा घंटा खड़ा होकर देखिएगा तो ब्रेन हैंग होने लगेगा कि कितना बार ये कॉन्ट्रैक्टर को ऑपरेट कर रहा है। और एसएमएस में क्या होता है, ये हॉट जोन का काम है और crane भी उस हिसाब से आपका चलाना पड़ता है। बहुत ही ज़्यादा टैलेंट और बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस चाहिए crane ऑपरेटर को, सबसे crane ठीक से चल भी नहीं पाएगा। और हर जो crane ऑपरेटर है हर चीज़ ध्यान नहीं रख सकता है। इसीलिए क्या होता है कि crane में हम लोग को gravity limit switch, rotary limit switch दिया जाता है सेफ्टी पर्पस के लिए कि crane ऑपरेटर अगर कोई कारण से मास्टर कंट्रोल लगा के सो जाएगा तो हमारा जो सेफ्टी पॉइंट है पहले rotary limit switch काम करेगा। अगर rotary limit switch कोई कारण से काम नहीं किया तो Gravity Limit Switch काम करेगा। तो ये जो लाइन कॉन्ट्रैक्टर है, जो crane ऑपरेटर रहता है, जितना बार crane को चलाता है तो लाइन कॉन्ट्रैक्टर को आपको ऑन करता है। अगर आप मिला के देखेगा तो दिन भर में 10 से 15 बार आपको देखने के लिए मिलेगा।
तो ये जो प्रोडक्टिव पैनल में आपका लाइन कॉन्ट्रैक्टर रहता है, इसमें जो आपका ये किट रहता है ये ज़्यादा ख़राब नहीं होता है। एक बार अगर आप लगा दीजिए छः महीना साल भर कंटिन्यू चलता रहता है। लाइन कॉन्ट्रैक्टर बिल्कुल भी ज़्यादा ख़राब नहीं होता है, लेकिन जो मेन होस्ट का पैनल में रिवर्स फॉरवर्ड का कॉन्ट्रैक्टर है ये बहुत ज़्यादा ख़राब होता है, फिर आवाज़ करता है। बहुत सा fault के बारे में भी बताया हूँ और बहुत सा कॉन्ट्रैक्टर भी मैं आप लोगों को खोल के दिखाया हूँ बिल्कुल बारीकी से, तो वो सब वीडियो देखे नहीं है तो ज़रूर देख लीजिएगा। अभी देखिए ये जो आपका Gravity Limit Switch है, इसका इंटरलॉक ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर के साथ दिया हुआ है। तो ये कौन सा पैनल के साथ दिया हुआ है ना, प्रोडक्टिव पैनल के साथ दिया हुआ है। आप जो आपका ये मेन होस्ट का पैनल है, इसमें जो आपका हॉस्ट साइड है, जिसको हम लोग हाबिस बोलते हैं, हाबिस साइड का कोई कारण से जो आपका कॉन्ट्रैक्टर है वो चिपक गया, तो उस टाइम क्या होगा? उस टाइम crane ऑपरेटर जो रहता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल कि crane ऑपरेटर लैडल को टैप कर लिया, लैडल को लेके जा रहा है, कोई कारण से क्या हो गया, मास्टर कंट्रोल उसका काम नहीं कर रहा, मतलब जो आपका मेन होस्ट का कॉन्ट्रैक्टर है वो चिपक गया है। अब वो मास्टर कंट्रोल को कुछ भी कर रहा है लेकिन वो रुक नहीं रहा है, तो उस टाइम जो crane ऑपरेटर रहता है वो बिल्कुल होपलेस हो जाता है। उस टाइम ये नहीं सोचता है कि ये लाइन कंडक्टर को तुरंत बंद कर देता हूँ, तो ये दिमाग ठीक से काम नहीं कर पाता है। इसके वजह से क्या होता है, सिटी में जाके लैडल लेके एकदम बिल्कुल तोड़ ताड़ के लैडल समेत नीचे गिरता है। हर टाइम हर crane ऑपरेटर का दिमाग परफेक्ट काम करे ऐसा नहीं हो सकता है। जो पुराना पुराना crane ऑपरेटर है वो सब के लिए तो ये सब कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कुछ कुछ जो नया crane ऑपरेटर है ये लोग होपलेस हो जाता है। और सीसीएम प्लांट में अगर आप काम कर रहे हैं या एसएमएस डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं तो देखिएगा जो आपका 25 टन 40 टन लैडल लेके पूरा हाबिस करना पड़ता है, और जो सेट रहता है उसका हाइट भी थोड़ा कम रहता है, ठीक एक मीटर या दो मीटर का गैप के अंदर में ही उसको हाबिस करके सीसीएम के ऊपर लैडल को रखना पड़ता है। तो उस टाइम कोई एक्सीडेंट हो जाएगा या नहीं होगा कोई गारंटी नहीं है। इसीलिए क्या होता है, जो आपका Gravity Limit Switch का इंटरलॉक है, कोई कारण से अगर rotary limit switch फेल कर गया तो Gravity Limit Switch का इंटरलॉक प्रोडक्टिव पैनल का लाइन कॉन्ट्रैक्टर के साथ दिया जाता है कि कोई भी कारण से हमारा एक्सीडेंट नहीं होगा। अभी जो जो चीज़ मैं आप लोगों को बताया हूँ, आप गूगल में कितनों भी ढूंढ लीजिएगा ये मिलेगा नहीं। जैसे कॉन्ट्रैक्टर चिपक जाना या कॉन्ट्रैक्टर का जो मूविंग पार्ट है वो जाम हो जाना, कॉन्ट्रैक्टर का जो प्लंजर है वो ठीक से काम नहीं करना, कॉन्ट्रैक्टर के अंदर में जो आपका मैग्नेटिक कोर है इसके अंदर में डस्ट होने के बाद एक बार पकड़ लेगा तो छोड़ता नहीं है।
और इस टाइप का बहुत सा fault आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और यही चीज़ होता है प्रैक्टिकल में, जो आपका मेन हॉस्ट का हाबिस साइड का हॉस्ट साइड का कॉन्ट्रैक्टर रहता है वो चिपक जाता है। और जिस टाइम चिपक जाता है उस टाइम क्या होता है, rotary limit switch तो आपका काम कैसे करेगा, सीरीज में ऑलरेडी कनेक्शन दिया हुआ है, उस टाइम आपका rotary limit switch किसी भी हाल में काम नहीं करेगा, क्योंकि कॉन्ट्रैक्टर तो आप ऑलरेडी आपका चिपक गया है ना, आप उसको छुड़ाने के लिए आपको खुद को जाना पड़े जाना पड़ेगा। तो मेन होस्ट का हॉस्ट साइड के साथ अगर सीरीज में कनेक्शन दिया हुआ है, rotary limit switch उस टाइम काम बिल्कुल भी नहीं करेगा। उस टाइम ये जो आपका Gravity Limit Switch है, अगर प्रोडक्टिव पैनल के साथ इंटरलॉक दिया हुआ है तो उस टाइम क्या होगा, ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर आपका बंद हो जाएगा। अभी जो जो चीज़, जो जो पॉइंट मैं आप लोगों को बताया हूँ, प्रैक्टिकल में आपको देखने के लिए मिलेगा। आप एक कॉनी crane, जिसको हम लोग डब्ल्यू एम आई बोलते हैं, इसमें अगर आप काम कर रहे हैं तो आपको ऑलरेडी पता हो गया होगा कि किस तरह से कनेक्शन दिया हुआ रहता है Gravity Limit Switch का और rotary limit switch का। और इसी में ही अगर कोई कारण से कॉन्ट्रैक्टर चिपक जाएगा तो ये रुकता नहीं है, डायरेक्ट जाके सिटी में धक्का मारता है। और जो आपका सीलिंग रोप लगा हुआ रहता है, लैडल सीलिंग रोप, सारा तोड़ ताड़ के टूट के नीचे गिर जाता है। प्रैक्टिकल में क्या होता है, जो इंडस्ट्रियल के अंदर में इलेक्ट्रीशियन होता है तो ये जो रिले सेटिंग होता है कोई को उसको बारीकी से समझता नहीं है, सेटिंग ज़्यादा करके रख देता है या जो सेटिंग पॉइंट दिया हुआ रहता है उसका कैलकुलेशन ठीक से आता नहीं है, तो ये सब चीज़ समझता नहीं है। कोई कोई जो थर्मल ओवरलोड रिले है इसको बिल्कुल बाईपास करके रख देता है। तो ये जितना सारा पॉइंट मैं बताया हूँ ये सब पॉइंट टोटली प्रैक्टिकल में होता है और मैं देखा हूँ, इसीलिए आप लोगों को बता रहा हूँ। अभी आप लोगों को ये कन्फर्म हो गया है कि ये जो आपका Gravity Limit Switch है जो मेन होस्ट और एक्जुलरी होस्ट में लगा हुआ रहता है, तो इसका इंटरलॉक किस लिए ये प्रोडक्टिव पैनल का लाइन कॉन्ट्रैक्टर के साथ दिया हुआ रहता है। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।